हलो फ्रेंट्स, सिविल स्टैप के यूट्यूब चैनल के अपर आपका बहुत-बहुत स्वाकत मेरा नाम है विनाश अगरवाल और यह है जिग्ग्यासा वीडियो सीरीज का एक नया वीडियो आपको जिग्ग्यासा डेली बेसिस पर देखनी चैनल के पांच इंपोर्टेंट आर्टिकल्स, पांच ने क्वेस्टन के माद्यम से आपको सिखा दिया जाते हैं सवाल करण अफेर्स के आने वाले हैं उन सवालों को आप बढ़िया धंक से टैकल कर सके 10th and 11th October की जिग्ग्यासा है, पीछे की सारी जिग्ग्यासा आगे की सारी जिग्ग्यासा आपको देखनी चीए मादर 20-20 मेंटक आपका इन्वेस्टन और बहुत सारी नहीं नहीं चीज़े आपको सिखा दी जाती है stay home, stay safe, stay online, अब अपने family, अपने community सब का खयाल रखे, करोना को spread मत करिए जो भी त्यारी करनी है, घर बैटे करिए, safely करिए, online करिए, सिभी step के साथ जुड़के करिए क्योंकि हमने कई सारे courses आपकी त्यारी के लिए launch कर दियें दोस्तो हमने आपके लिए एक mains comprehensive crash course launch कर दिया है जिसके अंदर आपको 130 lectures प्रोइड करने लग रहे हैं, 13 tests प्रोइड करने लग रहे हैं बहुत ही शांदार और बहुत ही किफायती और rank oriented ये course से इसके अंदर आपको जुड़ना चीए 2021 के prelims के लिए हमने प्योर current affairs test series launch कर दिये दोस्तों जिसमें 26 tests यानि 2600 mcqs हम आपको provide कर रहे हैं May 2020 से लेकर May 2021 तक का पूरे current affairs का comprehensive coverage हो जाता है एक बार अपने परिशन प्लस जिग्यासा आपने कर लिया तो कोई magazine कोई current affairs के लिए कुछ और आपको करने की ज़रूरत नी पड़ेगी बड़े शांदार ढंक से सारी सारी चीजों की तैयारी आपकी हो जाएगी इस प्रकार की test series के अंदर आपको जुड़ना चाहिए हमने जो जिग्यासा के अंदर homework के questions आपको दिये हैं जो कि आपको बहुत सारी चीजों रिवाइस करने के अंदर बहुत सारी knowledge गेन करने के अंदर मदद करने वाले हैं जी आरेपी, कुम्ब मेला, नागोर्नो, करबक, एस वेले हमालियन, ग्रिफॉन, यूरेशन, ग्रिफॉन और NPA के बार में आज बात करनी हैं दोस्तों पहला question regarding graded response action plan आपके सामने रख दिया गया है इसी graded response action plan के बार में तीन statement दिया और आपको बताना है कि कौन से statements correct है क्या ये एक air pollution abatement measure है, यानि कि कम करने वाला measure है जो कि air pollution को control करने में help करेगा in the national capital region, क्या it is tiered by EPCA, that is environmental protection, environment protection prevention and control authority क्या ये mandate करता है, ban on the usage of diesel generators in the region when the air quality reaches severe plus level तीन statement regarding GREP आपको दे दी है, क्या है ये, कौन इसे steer करने लग रहा है और इसके अंतरगत एक objective fact आपके सामने रखा गया है आपको बहुत सोच समझ के decide करना है कि कौन से statements correct है काफी ज्यादा objective ये question है, difficult बन जाता है exam के अंदर precisely क्योंकि बहुत सारी objective knowledge हमारे पास नहीं रहती है तो एक important learning ये है, कि इस प्रकार के important plans, important policies, important schemes जो भी government की है उससे related जो भी objective points है, वो आपको वालूम रहने चीए क्योंकि exam के अंदर उन्हीं objective points को घुमा के question बना कर दिया जाता है जो भी आपका answer हो से आप block करेंगे, answer आपके सामने रख रहा हूं दोस्तों answer to this question is A, पहले दो statements correct है, तीसरा statement गलत है आप देख लीजिए, दिली के अंदर जो है, वापस से जो है air pollution को control करने की जो steps है, जो measures जो लिये जाने है, उनके बार में बादचीच चुरू हो चुके winter आने लग रहा है दिली के अंदर as well as अन्य regions of North India के अंदर air pollution का problem वापस आने लग रहा है इसलिए हम वापस से graded response action plan का नाम news में देखने लग रहे हैं ये graded response action plan की पूरी जानकारी में आपको देने वाला हूँ Supreme Court ने 2016 के अंदर इसे अप्रूव करा था, इस plan को formulate करने के अंदर EPCA ने बहुत ही एहम भूमी का निभाई थी और EPCA ही इसे जो है आज भी steer करने लग रहा है ये जो plan है ये एक emergency प्रकार का measure है जो कि आपका industrial, vehicular, combustion, emission को control करने के अंदर help करता है और खासकर winters के अंदर हमार को इस plan के बार में काफी कुछ पढ़ने को मिलता है क्योंकि winters के अंदर जो smog का problem है, fog का problem है, as well as stubble burning का problem है ये सारे problems दिवाली का टाइम पे जो fire cracker का जो थोड़ा pollution होता है ये सारी चीज़ों को धियान में रखते हुए North India के अंदर pollution एक बहुती बड़ा problem बन जाता है तो उसी चीज़ को धियान में रखते हुए, इस measure के अंदर हमने क्या करा है, मैं आपको एक photograph दिखाना चाता हूँ कि अलग-अलग जो air quality index है, उसके एसाब से हमने measure define कर रखे है कि अगर air quality index हमारा moderate होता है, poor होता है, very poor होता है, severe होता है, severe plus होता है तो क्या प्रकार की steps हमारा को लेने है, such that कि हम pollution को कम कर सके, जैसे अगर severe plus हो जाता है तो entry of trucks into Delhi को बंद करना है, construction activity को बंद कर देना है, odd event scheme लागू कर देनी है task force, additional steps ले सकते हैं, such that कि schools को shut down कर दिया जाए सके, severe plus के अंदर severe के अंदर क्या steps लेने है, जो भी hot mix plants है, stone crushers है, public transport है, उसको intensify करना है ताकि लोग अपनी private vehicles ना use करे, sprinkling वगेरा को increase करना है, ताकि जो dust है उसको control करा जा सके इसी प्रकार से और कौन से कौन से measures, कौन से कौन से time पर लिये जाने चीए, ये पूरा-पूरा प्रकार का ब्योरा जो है ये आपको graded response action plan के अंदर आपको देखने को मिल सकता है, उसके अलावा आप ये भी देख सकते है इस infographic के अंदर की दिल्ली सरकार ने और क्या steps उठाए है, such that की pollution को control करा जा सके आपको याद होगा कि आज से 2-3 दिन पहले की जिग्यासा के अंदर मैंने आपको पूछा था कि 18 steps बता दीजिए, urban pollution को control करने के लिए इसी point के पर आपको बताना चाहूंगा दोस्तों कि यहाँ पर 7 step लिख रखे हैं कि air pollution को कैसे control करा जा सके ये सारी चीज़ आपको याद हो नीची है दोस्तों कि जब mains के अंदर आपको पूछेंगे न, 200 words का question जिसके अंदर आपको बताना है air pollution की strategy, urban areas के अंदर तो सोचने का समय आपको नहीं मिलेगा, इसलिए इस प्रकार की जिग्यासा के अंदर आपको वो सारी चीज़ों को gather कर लेना है, जो कि आपको mains के अंदर तो काम आने ही वाली है, प्लिम्स के अंदर भी काम आने वाली है, इस प्रकार की smart strategy को use करते वे, GRP का पूरा detail आपके सामने रख दिया है, कैसे इसको use करना है, इस value added note को हमने telegram channel के उपर रख देंगे, सारी चीज़ों को आपको समझा दिया है दोस्तों, अब जहां तक बातरी diesel अपना DG sets की, तो DG sets को इमीजेटली बैन कर दिया गया है, starting October 15, जो आपके DG sets है, उनको नहीं use करा जा सकते है, दिल्ली NCR टाउन के अंदर, तो इसका मतलब यह निए कि हम severe plus, जो है, pollution होने का इंतजार करेंगे, और फिर DG sets को बैन करेंगे, हमने DG sets को पहले ही बैन कर दिया है, किवल किवल emergency और essential services के लिए उसे use करा जा सकते है, प आपको इस सारी चीजे काम आ सकती है, 2016 में question पूछा गया था, कि मुंबई, दिल्ली, कलकता, तीनों mega cities है, लेकिन air pollution बहुत ही serious problem है, दिल्ली के अंदर as compared to the other two, इसका क्या कारण है, अगर आप आज भी इस answer को जानते है, तो आपको बताना चाहिए कि इसका क्या कारण है, moving ahead to question number two, कुम्भ मेला के बार में बात करी जा रही है, हाल फिलाल में, दोस्तों, इंडिया के अंदर, question आपको ये है, कि कुम्भ मेला कौन से sacred places से associated है, और 6 places का नाम आपके सामने रख दिया है, नाशिक, प्रयाग, हरिद्वार, वारनसी, उज्जैन और पूरी, ये 6 places के आपको कंड़क करवाया जाता है, कौन से place के अंदर held करवाया जाता है, कुम्भ मेला, ये question आपको पूछा जा रहा है, जो भी आपको सही लग रहा है, उसके साब से आप answer चुनेंगे, options आपके सामने रख दियें, चाहे तो वीडियो को pause करके चुन लीजिए, answer इस question का दो आपको इसका originating myth जो आपको पुराना सके अंदर मिलेगा, जो एक लडाई हुई थी, एक battle हुआ था between gods and demons की, जो अम्रित का कुम्भ है, याने की nectar of immortality का जो picture है, वो gods को भी चेता, ताकि वो immortal हो जाए, demons को भी चेता, ताकि वो immortal हो जाए, ये सारी चीजों के बीच में जो है लडाई जगडा हुने लग रहा था, लौड विश्णु जो है, मोहिनु का रूप धारन करके, उन्होंने जो है, इस कुम्भ के, अम्रित के कुम्भ को जो है, अपने इसमें ले लिया था, अपने हाथों में ले लिया था, और निकल कर वो देव लोग जाते जाते, चार ब बर्थ के अंदर भी इस प्रकार की लोगों की मान्यता हैं, तो ये प्रकार से आपको सारी हिस्ट्री भी बता दी, माइथोलोजी भी बता दी, आप देख लीजिए, कि टो 2021 का कुम्भ है, वो अलग क्यू है, पहली बात तो यह है कि एक साल जल्दी आने वाला है, वैसे तो चार्धाम यातरा, कन्वर यातरा ये सारी important यातरा है, उतरा खंड की tourism economy के बार में भी बात कर रखी है, कि उतरा खंड में टूरिस्ट आते हैं, इसले वहाँ के लोगों के पास रोजगार आता है, इसले वहाँ पर demand create हो पाती है, इसले वहाँ की economy जो है अच्छे से आगे का उस question के अंदर आपको पूछा ये गया था कि आइस कंपरेटु लेटर से मेसोपोटेमियन civilization या Egyptian civilization जो continue नहीं हो पाई इंडियन सब continent की जो ancient civilization है वो continuity के अंदर बरकरार रह पाई यानि कि उसकी continuity preserved रह पाई यानि कि जो पूराने हमारे traditions और cultures है वो आज भी चले आने लग रहे हैं जैसे for example कुम्भ मेला आज नहीं हो रहा है सदियों से हो रहा है बरसों से होने लग रहा है शायद centuries से होने लग रहा है शायद बहुत सालों से होने लग रहा है तो आईडिया यह होमवर्ग मैं आपको यह देना चाहता हूं कि आपको साथ practices outline करनी चाहिए from multiple traditions, from multiple religions कि वो कौनसी ऐसी practices है which has preserved the continuity of tradition in the Indian subcontinent अगर आप यह साथ प्रकार की practices को identify कर पाए, धून पाए, पढ़ पाए, comment कर पाए और वापस से कभी भी art and culture में इस प्रकार का difficult question आपके सामने आया कि Indian subcontinent में क्यो preservation of continuity हमारे को देखने को मिला है, तो at least आपके बास continuity के examples रहेंगे जिसको देखार आप justify कर पाएंगे कि लोगों की मानने अता है, लोगों के practices, traditions वो ही है, जो पहले थे, इसी यही हमारा evidence है continuity का और इसके बारे में कुछ अच्छी अच्छी बात है आपको मालूम होनी चीए, उमीद करता हूँ कि आप समझ दाएं कि important homework 2015 के mains से linked है और इसलिए आपको यह homework दिया जाने लग रहा है, जब हम कुम्भ मेले की बात करने लग रहे हैं, तो कुम्भ मेला के बारे में भी आपके पस पूरी जानकरी इस note के अंदर दे दी गई है, आप देख सकते हैं, नाशिक प्रयाग हरिद्वार, as well as आपका उज्जेन is the right answer over here, moving ahead to question number 3, नगोर्नो करबक, यह प्रकार का एक फॉलो कर रहे हैं, न्यूसप्र को घुमा भी रहे हैं, तो आपको मालूम होना चाहिए कि नगोर्नो करबक, जो है, disputed area है, conflict वाला area है, तो कौनसे countries के context के अंदर ये news में देखा गया है, जो भी आपका answer उसे आप लॉक करेंगे, answer आपके सामने रख रहा हूं दोस्तों, answer to this question is, Armenia, Azerbaijan, यहाँ पर रड़ाई जगड़ा चलने लग रहा है, जैसे POK के अंदर problem चलने लग रही है, उसी प्रकार की problem जो है, नगर्नो करबक के अंदर है, कि एक country बोल रही है हमारा है, दुसरी country बोल रही है हमारा है, और वहाँ के लोग बोल रहे है कि हमारे को आजाती द जाएगा, देकिन prelims के अंदर conflict वाले area के उपर से question आ रहे हैं, इसलिए इसे cover करवाया गया है, आप map देख लीजिए, Armenia और Azerbaijan के बीच के अंदर जो है, आपको ये Nagorno करबक का region देखने को मिलता है, side में आपको Caspian Sea भी देखने को मिल रही है, अगर आपको याद है कि Caspian Sea की surrounding countries कौन सी है, तो तुरंत आप comment करके बता दीजिएगा, homework उसे भी ले लीजिए, तो नगरनो करबक कौन से countries है, Armenia, Azerbaijan is the right answer, and therefore the answer to this question is A, moving ahead to question number 4, इंडिया की bio diversity को धियान में रखते हैं, आपको बताना है कि हिमालियन ग्रिफॉन, हुरेशन ग्रिफॉन, as well as lemergear, ये क्या है, क्या ये reptiles है, क्या ये amphibians है, क्या ये birds है, क्या ये primates है, क्या है ये, इस साल इसी प्रकार का question आया था, difficult difficult प्रकार के animals, fauna के नाम रख दिये थे, और आपको बुच्छा था कि बताईए कि ये क्या है, reptiles है, amphibians है, birds है, primates है, इस प्रकार से option बना के रख दिये थे, तो उ पेसिविक ये वल्चर्स की नाम जो है हम लेने लग रहे हैं, right, almost 24 hours after opening of their enclosure, 8 captive hand-raired, यानि कि जो हमने बहुती नर्चर करा है, बहुती संभाल संभाल के बढ़ा करा है, oriental white-backed vulture, उनके बारे में news आई है, कि वो कैसे उन्होंने जो है wild में vulture के साथ mix करे, वहां पर उन्होंन जो है अपने अपने respective jails के अंदर, अपने respective conservation centers के अंदर, अपने respective enclosures के अंदर, cages के अंदर वापस आ गए, तो देखिए दोस्तों ये news उतनी ज्यादा important नहीं है, जितना ज्यादा important है ये नाम, hemolion, griffon, as well as white-backed vulture, ये सारी चीज़ों के नाम आपको मालुम होने चीए, क कि farmer, cattle raising के अंदर, diclofenac use करते हैं, क्यों use करते हैं, क्योंकि cattle को अगर बिमारी होती है, बुखार होती है, कोई pain होता है, तो diclofenac cattle को help करता है, लेकिन वो ही diclofenac consume करावा cattle, जब मर जाता है, और उस मरेवे cattle के अपर vulture आके feed करता है, तो diclofenac की वज़े से क्या होता है, diclofenac खाने की वज़े से जो अंडा vulture रखते हैं, वो अंडे का shell कमजोर हो जाता है, as a result of fish, उसके अंदर problem होती है, उसकी raring के अंदर problem होती है, जो renal failure की बात करी गई है, kidney failure की बात करी गई है, वो भी diclofenac के problem से associated है, तो ये important vulture के नाम आपके सामने रख दिये हैं, आप देख स fauna को preserve, conserve करने के साब से हमने program launch कर रखे हैं, जैसे for example tiger, as well as elephant, as well as dolphin, olive ridley turtles, as well as clouded leopard, तो ये बहुत सारे ऐसे faunas है, जिने preserve, conserve करने के साब से including vulture के लिए हमने program launch कर आवा है, जैसे हमारा great Indian bastard के लिए program launch कर आवा है, तो वो कौन से program, उनका specific नाम आप निकाल लीजे, कब launch करे ग biodiversity से related, चाए mains में question आई, चाए free में question आई, आपको ये सारी शीचे मालूम होनी चीए, अगर biodiversity preservation, conservation से related, अगर आप कोई mains के अंदर question लिख रहे हैं, और आप भारत सरकार के launch करे गए important programs का नाम नहीं लिख कर आ रहे हैं, तो आप अपने question को अधूरा छोड़के आ रहे हैं, आ आप अपने question के अंदर words ही important वाले डाल कर नहीं आ पाएंगे, on the other hand, अगर आप जो biodiversity से related question है, उसके अंदर ये programs का नाम लिख कर आ सकते confidently, एक-एक line के साथ, तो आप examiner को बहुती अच्छी, बहुती specific, और बहुती credible information दे कर आएंगे, और वो ये नाम देखकर आपको Moving ahead to question number 5, एक बहुती ज्यादा important debate शिडिवी इंडिया के अंदर regarding non-performing asset, उसी non-performing asset को ध्यान में रखते वे, एक आपके सामने table परकार का बना कर रख दिया है, कि type of asset और उसका description क्या है, ये आपको बताने कि कौन से pairs correctly matched है, क्या stressed asset यानि कि non-performing asset up to 60 days है, क्या उसे हम stressed asset कहते हैं, कि substandard asset हम उस non-performing asset को कहते हैं, जो कि NPA रहे चुका है for up to 12 months, कि doubtful asset हम उस NPA को कहते हैं, जो कि NPA रहे चुका है for more than 12 months, आपको सोच के बताना है, कि जो asset का नाम रखावा है, और जो उसका description रखावा है, वो कौन सा pair correctly matched है, stressed asset, substandard asset, doubtful asset सी वो प्रकार के terms है, जो कि आपका answer उसे आप lock करेंगे, answer आपके सामने रख रहा हूँ, दोस्तों, answer to this question is C, पहला statement गलत है, पहला pairing गलत है, अगर आप चानते हैं, कि पहले pairing में क्या गलती है, तो आप immediately comment करके बता दीजिए, मैं पूरी कहानी को आगे लेकर चलता हूँ, RBI ने Supreme Court को कहा है, कि जो आप आपने stay लगा दिया है, classification of non-performing assets के उपर, ये बहुती खराब आपका decision है, इसका बहुती खराब implication banking sector के उपर हो सकता है, और इस प्रकार के stay को आपको immediately lift कर लेना चाहिए, अब देखिए दोस्तों, non-performing assets को identify करना उतना ही important है, जितना body के सड़ेवे parts को identify करना important है, क्योंकि अगर मेरा ये body का बाट सड़ चुका है, अगर मेरे को इसको काट के फेकने की requirement है, तो मेरे को काट के फेकना पड़ेगा, चाहिए बुझे अच्छा लगे या ना लगे, क्योंकि अगर मैं नहीं करूंगा, तो इसके आँ जो poison है, इसका जो rot है, वो पूरे-पूरे body को आइडिया है कि जब हम non-performing assets को classify करते हैं, तो हम ये identify करते हैं कि banks के कौनसे assets के अंदर कितनी ज्यादा problem आ चुकी है, क्या वो assets recoverable है, कब recoverable है, कितनी मशक्कत के साथ recoverable है, ये सारा exercise इसलिए important है, क्योंकि जनता का पैसा banks इखटा करके lend करती है, वो पैसा अगर वापस नही ज़रूरी है, identify करना ज़रूरी है कि ये पैसा कभी वापस नहीं आने वाल है, यानि कि ये asset dead asset बन चुका है, तो कोई भी asset dead asset नहीं बनता है, अचानक से वो stage by stage, stage by stage dead बनता है, तो उसी प्रकार से हमने एक पुरा पुरा चार्ट पना के आपके सामने रखा है दोस्तों, कि पहले तो आपका asset standard asset रहता है, वो standard asset के अंदर regular asset रहता है, जिसके अंदर interest repayment के अंदर principal repayment के अंदर कोई delay नहीं होने लग रहा है, फिर उसी standard asset के अंदर आपका asset stressed asset भी बनता है, stressed asset यानि कि मतलब क्या है, कि आपका interest payment के अंदर या principal repayment के अंदर 1 to 30 days का delay है, 31 to 60 days का delay है, 61 to 90 का delay है, यानि कि अगर आपके repayment के अंदर delay है, तो आपको stressed asset माना जाता है, 1 to 30 days का भी delay है, तो भी stressed माना जाएगा, 31 to 60 का है, तो भी stressed माना जाएगा, 61 to 90 का है, तो भी stressed माना जाएगा, SMA का full form आपको लिख लेना चाहिए, special mention account की बात हो रही है, तो special mention account 0 का मतलब 1 to 30 days का delay, special mention account 1 का मतलब 31 to 60 days का delay, special mention account 2 का मतलब 61 to 90 days का delay, यह आपको मालूम होना चाहिए, फिर non-performing asset कौन से है, तो अगर 90 days से ज्यादा का delay हो गया, तो आपका asset बन गया non-performing asset, उसके अंदर भी sub classification है, sub standard asset यानि कि NPA for up to 12 months, 12 months तक अगर आपका asset non-performing है, तो उसे हम sub standard कहेंगे, greater than 12 months अगर आपका asset non-performing रह जाते है, तो उसे doubtful asset कहेंगे, और अगर कोई bank या RBI कोई भी asset को non-recoverable classify कर देती, तो उसे loss asset मान लिया जाएगा, यह पैसा वापस नहीं आने वाला है, तो यह classification आपको मालूम होना चीए, और इसी प्रकार के classification के उपर Supreme Court ने stay लगा दिया, और RBI कहने लग रही है कि आप इस classification के उपर stay नहीं लगा सकते हैं, क्यों गर आप इस classification के उपर stay लगा देते हैं, तो हमें मालूम ही नहीं पड़ेगा, कि banking sector के अंदर, because of the pandemic, because of the economic slowdown, क्या प्रकार का problem चलने लग रहा है, banks की balance sheet कितनी healthy है, नहीं है, हमारे को कुछ मालूम नहीं पड़ेगा, non-performing asset एक प्रकार का cancer है, जो कि banks के पास पैसा कम छोड़ता है, तो banks lend नहीं कर पाती है, जब banks lend नहीं कर पाएगी, banks पस पैसा कम रहेगा, तो अपनी existing funds के ओपर interest rates को भड़ा देंगे, क्योंकि उन्हें तो कैसे भी करके profit कमाना पड़ेगा, ताकि जनता को उनका पैसा return करा जा सके, अगर banks lend नहीं कर पाएगी, तो banks employment generation के अंदर मदद नहीं कर पाएगी, क्योंकि अगर banks lend नहीं कर दिये, तो investment नहीं हो पाएगा, investment नहीं हो पाएगा, तो employment generation नहीं हो पाएगा, तो non-performing asset एक बहुत बड़ा problem है, जिसे हमारे को tackle करना पड़ेगा, इसी point के ओपर मैं आपको एक बहुत ही futuristic question पूछना चाहता हूँ दोस्तों, कि आपको 5 recent steps बताने रहने की readiness रखनी है, कि सरकार ने हाल फिलाल में, क्या 5 steps लिये है, NPA को control करने के लिए, या RBI ने क्या steps लिये है, NPA को control करने के लिए, आपको इसलिए मालूम रहना चाहिए, क्योंकि आप 20 में mains लिख रहे हैं, या 21 में mains लिख रहे हैं, आपको मालूम रहना चाहिए, क्यों भड़ा है, और आपको मालूम रहना चाहिए, क्यों प्रॉब्लम को tackle करने के लिए, क्या steps लिए गए है, इसलिए आपको बोल रहा हूँ, कि आप ये मालूमात रखिए, आप अभी से पता करके रख लिजिए, कि 5 steps कौन से है, और अपनी memory को update करते रहिएगा, जब भी कोई नया NPS related news आती है, तो आपको ये 5 steps याद आने चाहिए, क्योंकि आप IAS बनना चाहिए, तो आपको solution देना आना चाहिए, हर problem का, चाहिए, production के problem का solution हो, चाहिए, biodiversity के problem का solution हो, चाहिए, NPS के problem का solution हो, आपको कोई भी problem का solution देना आना चाहिए, और वही solutions मैं आपसे मांगने लग रहा हूँ, इन homework से, माध्य हम से, उमीद करता हूँ, कि आप homework बड़े मांदारी से करने वाले हैं, आप देख लीजिए, statement A, ज ideas can change the world, इसी point के उपर दोस्तों, Nelson Mandela और महत्मा गांदी का नाम लेना चाहूँगा, कि उनके words और ideas की वज़े से, दुनिया के उपर कितना भारी change पड़ा है, लोगों को आज तक उनके words और आज तक उनके ideas, जो है, move करने लग रहे हैं, उसी बहुती macro example को अगर हम हमारे छो सके या बुरा impact जा सके, similarly, जो भी आपके words, ideas है, जो आप grant करने लग रहे हैं, जो आप internalize करने लग रहे हैं, वो words, ideas ऐसे होने चीए, जो कि आपकी दुनिया change कर सके, for example, मैंने आपको कुछ advice दिया, तो अगर मेरा advice, अगर आप कुछ अच्छा सीख कर अपने world को change कर सके, त आपके दुनिया को change कर सके, और उसी प्रकार से आपको भी words और ideas ऐसे share करने चीए, जिसके वज़े से किसी का positive impact आपको देखने को मिले, इस प्रकार की बात, इस Robin Williams के quote के साथ मैं आपके साथ share करना चाहता था, with this, we'll bring the Jigyasa to an end, thank you very much, all the very best, and जेय हैंत!